शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें अरे क्या तो सब कुछ बन चुका है और रसोई भी साफ हो चुकी है देवी श्रदा ने फिर से चमतका कर दिया हमें तो पहले से ही बता था कि वो कुछ भी कर सकती है यही आदत कि मैं सब कर लूँगी अब कितनी भारी पढ़ने वाली है अभी सब को पता चल जाएगा मम्मी बुआ ताई जी यह अभे को क्या हो गया अचनक चिला क्यों रहे है चल चलिए अब ही तुरंट मेरा आना मुश्किल है एक दूसरे पेशेंट का अमरजनसी केस है आप उन्हें मेरे अस्पताल ही सीधा ले आईए स्की के मैं अभी शादा को लेकर निकलता हूं अब है अब है अरे यह क्या कर रहे हैं आप से कहा है ना देवी श्रदा से दूर रहने के लिए उतार ये ने नीचे तेरे पास इन सब के लिए अभी ताई जी अब है यह क्या तरीका आप दाई जी से भागताने का बाभी भावी रो कि अपने लाडले को यह हमेशा अपनी सिद्गार आरलता है आप लोगों को समझ भे नहीं हा रहा है। आप लोगों को समझ में नहीं हारा है श्रदा की आलत बहुत खाराब है उसे बहुत तेज बुखार है उसका पुरा बदन तप रहा है मुझे रॉक्टर के बास लेकर जाना हुसे हटी है पीजे अरे तुम पगलाग है हो क्या तुम कही नहीं जाओ गे अरे ये देवी हैं उतारो इने बास मम्मी आज नहीं आपके शन्देबन में अगर श्रदा को कुछ हो गया नहीं तो सत्मतारों में बवाई कर दूरा में अधी मेरी हागे से अधी है अधी है अभाई रूप जाओ अभाई भलत कर रो तुम्री अभाई वहाँ देवी शन्दा के भक्त उनके दर्शन के लिए आ गया होगे अगर वह उन्हे अभाई के साथ ऐसे देख लिए अभाई अभाई तो अब होगा पाभी चलिए चलिए नहीं चुतरो देवी शन्दा भोगत कहा भागा जा रहा ही नहीं आज मुझे किसी ने भी रोकने की कोशिश की ना मैं सच कहा रहो मुझसे पुरा कोई नहीं होगा हटो मेरे रास्ते से पुझे समझ नहीं याता ना बिना मार थाय तु मीमाने दा देवी शन्दा तेरी भलाई इसी में है देवी शन्दा को नीचे उतारो वर्ना अब देख क्या रहे हो मारो इस अबहतर पाठी को दीदू की ऐसी हाल है? रुकिये! च्छक कर रहे है आप तो गाटिये! अबहे, क्या हुआ दीदू को? हमारा मतलब है देवी शन्दा को तुलकु रगी तिम इसकी तभीयत बहुत खराब हो गई है बहुत बुखार ऐसे तप रही है तौक्टर के बास लेकर जाना होगा हिलाज का बाना होगा यह तो तभीयत ओहर भीगर सकती है विमार इंसान होते हैं देवी देवता नहीं हमारी देवी को कुछ नहीं हुआ है इन पर कोई भी दवाई आसर नहीं करेंगी कोड़ी की इंसानियत नहीं बची है तुम्में रोष्नी तुम एक डॉक्टर हो शदा की हालत देखो बदन तपरा उसका बुखार के मारे है तुम्ही यह अन्दविश्वासी बाते कर रही हो हमेक डॉक्टर हूँ इसलिए यह सब बोल रही हूँ मेरी यह किसी और डॉक्टर की रभाई उन पर काम नहीं करेगी वो देवी है जो इंसानों को उनके कश्टों से मुक्त कर देती है इन्हें भला क्या होगा? सही कह रही है यह हम भावतों का कश्ट अपने उपर ले ली है इसलिए इनकी यह हालत हुई है क्या नाटक है यह रॉष्णिया? तुम्हें वो श्प्रे किया ना हमारे मना करने के बाद भी मैंने कुछ नहीं की है किर्थी और तुम तो मेरे हाथ से चीन कर लेके गई थी ना कुछ नहीं हो आश्रता को यह बस थकान की वज़े से साधारन बुखार वाली दवाई लेगी ना ठीक हो चाहेगी वो होने तो पहले हमारा पूरा मकसत पूरा होने तो फिर उसके बाद रोश्नी लिव किर्थी अरोजा रखो मुझ पर मैं एक डॉक्टर हूँ मैं शदा को कुछ नहीं होने तूंगी तुम टेंशन मत लो अरे चुपो जाओ तुम लोगो ने खुद अपनी आखो से देखा कि कैसे मंदिर में वो बड़ी घंटी शदा देवी के उपर गिरी और उन्हें घरोज तक नहीं आई और शुर्च के एखोल तूस कि शर्च को अबी भी कुछ नहीं होगा वह अपने साथ नहीं लेकर जाएगा देवी शदा गो अगर देवी शदा गई तो हम अपना भक्ता जंग सभाधी ले लेएगी और कोई दवा भी मत दीचेगा देवी शद्दा को हम बवतों की आस्ता है और देवी खुदी ठीक होकर अपना चमतकार दिखाएंगी चाथी क्या हो तुम? क्यों शद्दा के पीछे पड़ी हो? क्यों उसकी जान लेने पे दुली हो तुम? मैं तुमारे आगे हाथ जोड़ता हूं रोष्णी अपना ये घटिया खेल बंद करो शद्दा को इलाज की बहुत जाना त्वरूरत है अभी ठीक है मैं उसे दवाई दे दूँगी और ये खेल में खत्म कर दूँगी लेकिन मेरी एक शर्त है क्या चाहती हो तुमारे एक मिनट अगर तुमने उसे नहीं छोड़ा ना तो वो अपनी सांसे छोड़ देगी और उसके जिम्मेदार सिर्फ तुम हो गया भे सिर्फ तुम मशीड मेरी जिन्दगी की सबसे बड़ी गलती हो तो इस कलती को मैं और बढ़ावा नहीं दूँगा तुम अपने गंदे इरादों में कभी काम्याम नहीं होगी मैं शर्दा का साथ कभी नहीं छोडूँगा सुना तुमने मैं शर्दा को तलाग नहीं दूँगा किस्मत से टकराती उलजी लकीरों को सुलजहाती शर्दा की कहानी देखने के लिए अभी अपने टीवी पर लगाईए शिमारू उमंग